Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग भाग यानी divide करना सीखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम नौ से इस पूरे संख्या में भाग देंगे। तो भाग देने का कॉन्सेप्ट देखिए दोस्तों, अगर आप कॉन्सेप्ट को याद कर लेते हैं तो आप किसी भी संख्या को किसी भी संख्या से भाग कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ अकेला नौ है तो नौ से हम इस पूरे संख्या में भाग देंगे। तो कॉन्सेप्ट देखिए, तो यहाँ दोस्तों नौ अकेला है यानी एक संख्या है, तो हम यहाँ भी पहले एक संख्या में भाग लगाएंगे। अगर लग रहा है एक संख्या में भाग तो लगाएंगे, अगर नहीं लग रहा है तो दो संख्या में लगाएंगे। ठीक है, तो ये है कॉन्सेप्ट, यानी यहाँ एक संख्या है तो यहाँ भी हम पहले एक संख्या में भाग लगाएंगे। तो यहाँ देखिए इसकी पहली संख्या नौ है तो नौ के पहाड़ा में नौ आता है तो ये लग जाएगा। कितनी बार में? एक बार में। नौ को एक से गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा, तो लिखेंगे हम यहाँ नौ, नौ एक का नौ। अब दोस्तों हम क्या करेंगे, इसे घटाएंगे। तो नौ में से नौ माइनस करेंगे जीरो, यानी कट गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ ध्यान दीजिए, अब ये जो आठ है ना इसे हम नीचे उतारेंगे। तो यहाँ एक संख्या है तो हम आठ में भाग लगाएंगे। तो यहाँ ध्यान दीजिए, नौ से आठ छोटा है तो भाग लगेगा नहीं लगेगा। अगर बड़ा होता तब हम आसानी से इसे भाग लगा सकते थे, लेकिन यहाँ आठ नौ से छोटा है तो भाग नहीं लगेगा क्योंकि नौ के पहाड़ा में आठ आता ही नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो छः है ना इसे भी नीचे उतारेंगे, तब हम दो संख्या में भाग लगाएंगे। तो अब हम छः को भी नीचे उतार लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ ध्यान दीजिए, हमने यहाँ दो संख्या नीचे उतारा है। तो जब हम एक संख्या नीचे उतारेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब हम दो संख्या नीचे उतारेंगे तो हम यहाँ एक जीरो लगा देंगे भागफल में। ठीक है, एक संख्या उतारेंगे कोई दिक्कत नहीं है, जब हम दो संख्या ऊपर से उतारेंगे तो एक जीरो पहले हम यहाँ लगाएंगे, फिर हम दूसरी संख्या को उतारेंगे। ठीक है, तो ये है कॉन्सेप्ट, आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है। तो अब ये हो गया छियासी, तो अब हम नौ से छियासी में भाग दे सकते हैं।
तो हम नौ का पहाड़ा इतनी बार पढ़ेंगे कि छियासी आ जाए या छियासी से छोटी संख्या आ जाए, लेकिन इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। आपको यही ध्यान देना है। जब हम दो संख्या का भाग लगाएंगे या एक संख्या का भाग लगाएंगे तो हम उस संख्या में कितना से गुना करें कि छियासी आ जाए या छियासी से छोटा आ जाए, लेकिन इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। तो नौ को अगर हम दस से गुना करेंगे तो क्या होगा, नब्बे हो जाएगा, जो छियासी से बड़ा है तो हम इससे छोटा लेंगे। तो हम नौ को नौ से गुना करेंगे दोस्तों कितना होगा, इक्यासी। तो इक्यासी छियासी से छोटा है तो हम इसे ले सकते हैं। हम इसके आसपास वाली संख्या लेंगे तो हम यहाँ लिखेंगे दोस्तों नौ, तो नौ को नौ से गुना करेंगे कितना होगा, इक्यासी। तो हम यहाँ लिखेंगे इक्यासी, ठीक है। अब हम इसे घटाएंगे तो आठ में से आठ माइनस करेंगे जीरो, यानी कट गया। छः में से एक माइनस करेंगे पाँच। अब देखिए यहाँ पाँच है तो पाँच नौ से छोटा है तो भाग नहीं लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे, ये जो नौ है इसे नीचे उतारेंगे। इसी प्रकार हम भाग करते हैं। तो अब ये हो गया उनसठ, तो हम उनसठ में अब नौ से भाग दे सकते हैं। तो हम नौ का पहाड़ा इतनी बार पढ़ेंगे कि उनसठ आ जाए या उनसठ से छोटी संख्या आ जाए, लेकिन इससे बड़ा नहीं होना चाहिए। तो नौ को अगर हम सात बार पढ़ेंगे तो नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ हो जाएगा, जो उनसठ से बड़ा है तो छः बार ही पढ़ेंगे, नौ छक्के चौवन। तो हम यहाँ लिखेंगे छः और यहाँ लिखेंगे चौवन, ठीक है। अब इसे हम घटा लेते हैं तो पाँच में से पाँच माइनस करेंगे जीरो, यानी कट गया। नौ में से चार माइनस करेंगे पाँच, तो यहाँ फिर से पाँच आ गया, तो नौ से छोटा है तो भाग नहीं लगेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इस पाँच को नीचे उतारेंगे। हम एक संख्या को नीचे उतारेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, हम जीरो यहाँ नहीं लगाएंगे। जब हम दो संख्या को नीचे उतारेंगे तब हम यहाँ एक जीरो लगा देंगे। तो हम पाँच को यहाँ नीचे उतार लेते हैं। तो दोस्तों अब ये हो गया पचपन, तो पचपन में हम नौ से भाग दे सकते हैं। कितनी बार में, छः बार में, नौ छक्के चौवन, जो पचपन से छोटा है, बराबर आना चाहिए या छोटी संख्या आना चाहिए, लेकिन इससे बड़ा नहीं। तो छः बार में लगाएंगे लग जाएगा नौ छक्के चौवन। तो हम यहाँ लिखेंगे दोस्तों चौवन। अब हम इसे घटा लेते हैं तो पाँच में से पाँच माइनस करेंगे जीरो, यानी कट गया। पाँच में से चार माइनस करेंगे एक, तो यहाँ एक हो गया। तो नौ से एक छोटा है तो भाग नहीं लगेगा, तो हम इस चार को नीचे उतारेंगे तो ये हो जाएगा चौदह। तो अब हम चौदह में नौ से भाग दे सकते हैं, ठीक है। नौ के पहाड़ा में चौदह नहीं आता है, लेकिन इससे छोटी संख्या आता है नौ के पहाड़ा में। नौ, नौ को दो बार पढ़ेंगे अठारह हो जाएगा, जो चौदह से बड़ा है तो हम नौ को एक ही बार पढ़ेंगे, नौ एकन नौ, तो हम यहाँ लिखेंगे नौ।
तो चौदह में से नौ माइनस करेंगे दोस्तों कितना होगा, पाँच, नौ पाँच चौदह। तो दोस्तों यहाँ से हमारा भाग करने का जो प्रक्रिया है वो समाप्त हो चुका है। यहाँ देखिए ऊपर कोई संख्या नहीं बचा है, तो यहाँ शेषफल हमारा पाँच हो गया और भागफल ये इतना हो गया। तो हम लिख लेते हैं इसे, ये हो गया हमारा शेषफल और ये हो गया दोस्तों हमारा भागफल। तो दोस्तों इस प्रकार हम बहुत ही आसानी से कॉन्सेप्ट से भाग करते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।